Hello friends, welcome back to your own channel. अगर आपको इंग्लिश सीखनी है तो स्टोरी पढ़कर इंग्लिश सीखना सबसे अच्छा तरीका है, और अगर स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग हो तो आसानी से हम सीख भी जाते हैं और हमको पता भी नहीं चलता। अब देखिए, akbar birbal की स्टोरी हमेशा से ही इंटरेस्टिंग रही है और आज की जो हमारी स्टोरी है वो है the wise thief. Wise means बुद्धिमान और थीफ है चोर, तो एक बुद्धिमान चोर, इसके बारे में हम स्टोरी पढ़ेंगे। साथ ही बहुत सारी चीजें हम इस स्टोरी के जरिए सीखने वाले हैं। देखिए, एक तो है word meaning, जो मैंने हाईलाइट किए हुए हैं वर्ड्स, वो तो मैं बताऊंगी, साथ में एक एक वर्ड का हम हिंदी translation भी करेंगे ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए। फिर है प्रोनाउंसिएशन, जो आपको नए वर्ड्स लगते हैं स्टोरी में, तो किस तरीके से उनका उच्चारण करना है, प्रोनाउंस कैसे करना है, वो भी सीखेंगे। टेंसेस से रिलेटेड जानकारी मिलेगी। फ्रेजल वर्ब्स आए हुए हैं कुछ, उनके बारे में भी आपको बताऊंगी। पार्ट्स ऑफ स्पीच भी साथ साथ करेंगे। स्पेलिंग के बारे में भी आपको कुछ टिप्स दूंगी। ऑफ एडजेक्टिव्स क्या होता है, ये भी एक टॉपिक आया हुआ है बीच में, जहां पे आया हुआ है वो बताऊंगी। तो आइए ये सारे के सारी चीजें plus so much more is there to learn सीखते हैं। The wise thief. अब जो थीफ है यहाँ पे मैंने आपको बताया था, थीफ का मतलब है चोर और ये है नाउन, क्योंकि किसी चीज का नाम है। तो कैसा चोर? वाइज था, वो बुद्धिमान था। तो जो भी वर्ड नाउन को डिस्क्राइब करता है, नाउन के बारे में और जानकारी देता है, वो होता है एडजेक्टिव। तो वाइज है एडजेक्टिव और ये है नाउन। नाउन से पहले हमेशा हम आर्टिकल यूज करते हैं, ए एन द, ये तीन आर्टिकल्स होते हैं। तो नाउन से पहले अकॉर्डिंग टू द नाउन, तो अगर वो वॉवल से स्टार्ट है तो एन करेंगे यूज, अदरवाइज अ करेंगे। और the wise thief एक पर्टिकुलर थीफ की बात हो रही है जो कि वाइज था, तो इसलिए यहाँ पे हमने the use कर दिया। तो जो भी नाउन होता है उससे पहले हम कोई ना कोई आर्टिकल जरूर यूज करते हैं। तो ये हमारा टाइटल है the wise thief, बुद्धिमान चोर। One day Emperor Akbar decided to test the intelligence of his wise minister Birbal. One day, एक दिन, एम्परर अकबर, बादशाह अकबर, डिसाइडेड, उन्होंने फैसला किया। तो डिसाइड होता है फैसला और डिसाइडेड फैसला किया, टू टेस्ट, टेस्ट लेने का, the intelligence of his wise minister. तो इंटेलिजेंस मीन्स समझ या समझदारी का, ये नाउन है, ऑफ his wise minister, अपने बुद्धिमान मिनिस्टर या मंत्री बीरबल का। तो एक दिन बादशाह अकबर ने फैसला किया कि वो टेस्ट लेंगे, इम्तिहान लेंगे अपनी वाइज मिनिस्टर, समझदार बुद्धिमान मंत्री बीरबल की समझदारी का। इंटेलिजेंस समझ या समझदारी।
He summoned Birbal and said he summoned summon मतलब होता है बुलावा भेजना, किसी को बुलाना। समन पास्ट टेंस है उसका समन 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 तो बुलावा भेजा उन्होंने, ये वर्ब है, बीरबल के लिए बुलावा भेजा एंड सेड और बोले। तो क्या बोला उन्होंने? Birbal I have heard of a thief in our kingdom तो बीरबल, और ये जो है, आप पढ़ सकते हैं I have ये दो वर्ड्स को जुड़ा के बना है कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म है। उसको अगर खोल के लिखेंगे तो होगा आई हैव तो हैव या हैज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म लगती है तो वो होता है present perfect tense hear heard heard ठीक है तो ये हर्ड का मतलब है सुना है, सुनना। तो मैंने सुना है ऑफ़ अ थीफ एक चोर के बारे में इन आर किंगडम हमारे किंगडम में, राज्य में हु इज़ रिनाउंड जो कि प्रसिद्ध है for his cleverness cleverness means चतुराई। तो देखिए, चतुराई जो है, वो नाउन है। रिनाउंड मीन्स प्रसिद्ध, ये एडजेक्टिव है, जो कि प्रसिद्ध है अपनी चतुराई के लिए। तो क्या बोला अकबर ने बीरबल से कि Birbal I have heard of a thief मैंने सुना है एक चोर के बारे में इन आर किंगडम जो हमारे ही किंगडम में है, राज्य में है who is renowned for his cleverness जो कि प्रसिद्ध है अपने फॉर इसके लिए, अपनी चतुराई के लिए। अब एक चीज़ यहाँ स्पेलिंग के बारे में हम सीखेंगे। देखिए, जब ई आई लिखना है कि आई ई लिखना है, इसमें हमेशा कंफ्यूजन होता है। तो एक रूल है, कब हमको आई ई लिखना है और कब हमको ई आई लिखना है। हमेशा स्पेलिंग लिखते वक्त ये कंफ्यूजन हो जाता है। तो एक रूल है, ज़्यादातर इस तरीके से होता है कि जब भी सी आता है, इसके भी पहले या इसके पहले जब भी सी आता है तो ई आई से फॉलो करता है वो। ये नहीं लिखते हैं हम, ये लिखते हैं। एक्सेप्शंस भी होते हैं, लेकिन यहाँ पे मेजोरिटी ऑफ़ द टाइम्स हम इस तरीके से लिखते हैं। जैसे रिसीव लिखते हैं R E C E I V E अब सी आया है तो उसके बाद हम क्या यूज़ कर रहे हैं? ई आई अब जैसे यहाँ पे थीफ था टी एच ये तो क्या यहाँ पे सी आया? नहीं आया। तो इसलिए हम क्या लिख देंगे? आई ई एफ़ तो इस तरीके से आप काफ़ी स्पेलिंग मिस्टेक होने से बच सकते हैं। ये याद रखिए, ये रूल है। He manages to steal from the wealthiest without ever getting caught तो ही मैनेजेस सब्जेक्ट के साथ वर्ब जो है उसमें एस या ई एस तो ये क्या है? Present indefinite tense simple present tense बोल सकते हैं। वो मैनेज uh, करता है चुराना टू स्टील चुराना फ्रॉम द वेल्दीएस्ट और किन किस किन में से? वेल्दीएस्ट वेल्दी से बना है ये वेल्दी मीन्स अमीर और ये आई ई एस टी लगा है तो सबसे अमीर मतलब जो अमीर लोग होते हैं उनमें से भी जो बहुत अमीर होते हैं उन लोगों से वो क्या करता है? मैनेज कर लेता है प्रबंध कर लेता है चीज़ों को चुराना विदाउट एवर गेटिंग कॉट मतलब कि बिना पकड़े जाने से, बिना पकड़े हुए वो अपने आप चोरी करने में सफल हो जाता है सबसे अमीर लोगों से। हम यहाँ पे भी एक रूल सीखते हैं। हम यहाँ पे देखिए डिग्रीज ऑफ एडजेक्टिव्स, जो एडजेक्टिव्स होते हैं उसकी तीन डिग्रीज होती है। तो यहाँ पे जैसे हम कॉलम बना लेते हैं तो फर्स्ट डिग्री हो गया, सेकंड डिग्री हो गया है, थर्ड डिग्री हो गया। और फर्स्ट जो होती है उसको बोलते हैं पॉजिटिव और सेकंड को बोलते हैं कंपैरेटिव, कंपैरेटिव, और जो थर्ड होती है वो है सुपर, सुपरलेटिव। तो ये तीन डिग्रीज हो गई। तो जो ये वाली है फर्स्ट वाली, जैसे हमने पढ़ा अभी वेल्दी, तो वेल्दी हो गया, ये पॉजिटिव डिग्री हो गई। और अगर हम कंपेयर कर रहे हैं दो लोगों में तो आई ई आर लग जाएगा, वेल्दियर, ये स्पेलिंग हो गई, वाई हट जाएगा, आई ई आर। और अगर हमको सुपरलेटिव बनाना है तो ई एस टी लग जाएगा उस पर, तो ये लग जाता है इसमें, कंपैरेटिव में ये लगता है, सुपरलेटिव में ये लगता है, वेल्दीएस्ट ये, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, तीन डिग्रीज होती है जो एडजेक्टिव्स की, positive degree, comparative degree, superlative degree. Wealthy, wealthier, wealthiest, happy, happier, happiest. तो इस तरीके से आपको ये बनाना होता है। कई बार कंपैरेटिव डिग्री में हम मोर भी लगाते हैं और यहाँ पे मोस्ट लगाते हैं, जैसे कि ब्यूटीफुल, तो ब्यूटीफुलर, ब्यूटीफुलेस्ट तो नहीं होता, उसमें बोलेंगे beautiful, more beautiful, most beautiful. तो ये आप ध्यान रखें। और एक चीज है, जब हम कंपैरेटिव डिग्री करते हैं तो यहाँ पे आएगा than, wealthier than, T H A N, comparison हो रहा है। और अगर सुपरलेटिव डिग्री में हमेशा द आता है, the wealthiest man, the wealthiest person. तो उसी तरीके से जैसे मैंने आपको हैप्पी बताया था, तो the happiest person, happiest boy, girl, और यहाँ पे happier, he is happier than her, ठीक है। तो ये वाला एक रूल है, happier, happiest, I E R, और ये सुपरलेटिव में आई ई एस टी। तो यहाँ पे हमने पढ़ा था वेल्दीएस्ट, दैट मीन्स सबसे अमीरों में से, उनकी चोरी करता था, बिना पकड़े चोरी करने में वो सफल हो जाता था। I want you to find this thief and bring him to me. और इन्वर्टेड कॉमा क्लोज हो गए तो अकबर बोलते हैं कि मैं चाहता हूँ, आई वांट यू टू, मैं चाहता हूँ कि तुम फाइंड, ढूंढो उसको, इस दिस थीफ, इस चोर को, and bring him to me, और पकड़ के मेरे पास लेकर आओ। तो Akbar Birbal को कहते हैं। बीरबल एक्सेप्टेड द चैलेंज। तो बीरबल ने एक्सेप्ट मीन्स स्वीकार कर लिया, एक्सेप्ट का सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब है, एक्सेप्टेड पास्ट में है, स्वीकार किया द चैलेंज, चुनौती को, and set out to catch the elusive thief. और सेट आउट ये है फ्रेजल वर्ब, अभी बताऊं कि इसके बारे में।
इसका मतलब होता है कि यात्रा पर निकल पड़ना, set out, begin a journey. To catch पकड़ने के लिए, द एल्यूसिव थीफ, एल्यूसिव मतलब जिस, जिसे पकड़ना आसान न हो, तो उस टाइप का चोर, ये हो गया एडजेक्टिव, और ये थीफ है जो, ये है नाउन। अब सेट आउट क्या होता है इसके बारे में जानते हैं। तो जो फ्रेजल वर्ब्स होते हैं ये होते हैं वर्ब प्लस या तो हम प्रेपोजिशन जोड़ते हैं इसमें, या तो फिर वर्ब प्लस एडवर्ब्स। तो वर्ब के साथ जब एडवर्ब जुड़ जाता है या वर्ब के साथ प्रेपोजिशन, तो वो बन जाता है फ्रेजल वर्ब और मीनिंग बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है। जैसे कि यहाँ पे हमने किसके बारे में बात कर रहे हैं, हम सेट आउट के बारे में। तो सेट अलग मीनिंग होता है, आउट अलग मीनिंग होता है। अब ये दोनों के दोनों जुड़ गए क्योंकि आउट है यहाँ पे प्रेपोजिशन, सेट आउट, तो सेट आउट का मतलब क्या बन गया, begin, to begin a journey, एक यात्रा शुरू करना। तो सेट आउट है एक फ्रेजल वर्ब। तो इस तरीके से आप याद रखिए फ्रेजल वर्ब में क्या होता है, वर्ब प्लस प्रेपोजिशन या वर्ब प्लस एडवर्ब, या कभी-कभी होता है वर्ब और ये दोनों होते हैं उसमें, एडवर्ब भी होता है प्रेपोजिशन भी होते हैं, तो थ्री वर्ड्स से जोड़ के एक फ्रेजल वर्ब बन जाता है। तो यहाँ पे क्या किया उन्होंने, बीरबल ने चुनौती स्वीकार कर ली और वो यात्रा पर निकल पड़ा। चोर को, उस महान चोर को जिसको कि पकड़ना बड़ा मुश्किल है, ऐसे चोर को पकड़ने के लिए उसने अपनी यात्रा शुरू कर दी या निकल पड़ा। अब देखिए यहाँ पे भी देखिए स्पेलिंग का रूल अगर आप लगाओगे तो आई ई आएगा क्योंकि यहाँ सी नहीं है। He began his investigation by visiting the homes of the richest people in the kingdom to understand the thieves' methods. तो he began, begin का सेकंड फॉर्म है बिगैन, तो उन्होंने शुरू किया हिज इन्वेस्टिगेशन, अपनी तहकीकात या अपनी छानबीन, by visiting the homes of the richest people in the kingdom. और विजिट करके होम्स घर, ऑफ द रिचेस्ट, ये भी देखो रिच जो है वो है एडजेक्टिव अमीर, फिर हो गया रिच, रिचर, रिचेस्ट। तो ये उसकी भी कौन सी वाली डिग्री है यहाँ पे, सुपरलेटिव डिग्री, सबसे अमीर लोग जो थे वहां पे, तो उनके घर में पहुंचे वो, क्योंकि जो, अ, सबसे अमीर लोगों के घर में ही वो चोरी करता था, तो वहां पे वो पहुंचे इन्वेस्टिगेट करने के लिए, तहकीकात करने के लिए, in the kingdom to understand the thieves method, समझने के लिए चोर के, ये अपोस्ट्रोफी लगा हुआ है का के की, इसका मतलब होता है कि चोर के जो मेथड्स, तरीके अपनाता था वो, उसको स्टडी करने के लिए, उसको समझने के लिए वो पहुंच गए, अ, अमीर लोगों के घर में, सबसे अमीर लोगों के घर में।
After several days of research, several means कुछ, और रिसर्च जो वो अध्ययन कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं, तो कुछ दिन बीतने के बाद जब उन्होंने स्टडी कर ली थी, after several days of research, तो अध्ययन के या स्टडी के कुछ दिनों के बाद Birbal noticed a pattern in the thefts. Birbal ने नोटिस किया, उनकी ध्यान में आया एक पैटर्न कि एक तरीका फॉलो कर रहा है वो चोर। इन द थेफ्ट्स, चोरी करने में उसने एक तरीका फॉलो किया हुआ है हर बार, मतलब एक तरीके को वो बार बार करता है हर जगह जब वो चोरी करता है। वो कैसा पैटर्न है? The thief always left a note with a riddle at the scene of the crime. इसका मतलब होता है अपराध स्थल, जहां पे कोई घटना घटित हुई है उसको बोलते हैं सीन ऑफ द क्राइम, जहां पे कोई क्राइम हुआ है। रिडल हो गया पहेली। तो थीफ जो है ऑलवेज, हमेशा, लेफ्ट अ नोट, एक नोट छोड़ देता था, कुछ लिखकर वहां पे छोड़ देता था, विद अ रिडल, जिसमें कि एक पहेली लिखी होती थी। जो भी अपराध स्थल है वहां पे जो चोर था वो हमेशा एक नोट छोड़ देता था, एक पहेली होती थी उसमें लिखी हुई। द रिडल्स वर कॉम्प्लेक्स, लेकिन जो रिडल्स पहेलियां होती थी वो काफी जटिल होती थी, मुश्किल होता था उनको समझना। वर कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स मीन्स जटिल या पेचीदा, जिसको समझना बड़ा मुश्किल है। And no one could decipher, decipher their meaning, और कोई भी नहीं उनको समझ सकता था या उनके मतलब को, मीनिंग को समझ सकता था। डिसाइफर मीन्स समझना, नो वन कुड, कोई भी नहीं समझ सकता था उनके मतलब को कि रिडल्स क्या कहना चाहती है, पहेलियों में क्या लिखा है, किसी को समझ नहीं आता था। Birbal collected these notes and examined them closely. अब बीरबल ने क्या किया, क्योंकि उन्हीं को काम दिया गया है ये, तो उन्होंने कलेक्ट मतलब इकट्ठा कर दिया ये सारे के सारे नोट्स और फिर एग्जामिन करना शुरू किया उनको। एग्जामिन मीन्स इन लोग, इन चीजों के ऊपर, नोट्स के ऊपर छानबीन करना, विचार करना शुरू किया, और वो भी क्लोजली, बड़े बारीक तरीके से, पास से बिल्कुल उसके ऊपर छानबीन शुरू करी। अब एग्जामिन तो हो गया वर्ब, क्योंकि कुछ काम हो रहा है इसमें, एग्जामिन विचार कर रहे हैं, वो छानबीन कर रहे हैं, किस तरीके से, क्लोजली, ये हो गया एडवर्ब। एडवर्ब हमेशा वर्ब्स की विशेषता बताते हैं। Trying to, trying to make sense of the thieves messages, तो जो चोरों के संदेश थे, मैसेजेस थे, तो उनके, उनको समझने का प्रयास उसने किया। ट्राइंग टू मतलब कोशिश कर रहे थे वो उनको समझने का, कुछ सेंस बने उनकी, जो भी रिडल्स पूछी हुई है, मेक सेंस मतलब उनको बीरबल ने कोशिश करी उनको समझने की, जो चोर ने जो संदेश छोड़े हुए थे रिडल के रूप में, पहेलियों के रूप में। One day while Birbal was deep in thought, तो एक दिन वाइल बीरबल, जब बीरबल थे, वॉज थे, deep in thought, that means अपने विचारों में खोए हुए थे, तो विचारों में डूबे हुए थे।
He had an idea, तो उनको एक आइडिया आया, एक विचार उनके दिमाग में आया। He rushed to emperor Akbar. अब रश टू का मतलब होता है कहीं तेजी से पहुँचना, रश का मतलब होता है तेजी, तो यहाँ रश टू का मतलब हो गया तेजी से कहीं पहुँचना। तो वहाँ पे वो कहाँ पहुँचे? एम्परर अकबर के पास। एंड सेड, और बोले, your majesty, I believe I found a way to catch the clever thief. और उन्होंने क्या बोला? महाराज, I believe, मुझे लगता है, I have found a way, ये भी I have है जो कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म है, I have लिखा है। I found a way, I have found a way to catch the clever thief, मैंने एक तरीका खोज निकाला है। हैव के साथ थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब लगी है, तो have that means present perfect tense है कि मुझे मिल गया है, मैंने ढूंढ निकाला है एक तरीका चोर को, उस चलाक चोर को पकड़ने का, चोर जो कि चलाक है। देखिए यहाँ पे चोर नाउन है और क्लेवर उसको डिस्क्राइब कर रहा है, एडजेक्टिव है, तो उसको पकड़ निकालने का एक तरीका ढूंढ लिया मैंने। I need your permission to proceed, अब मुझे आपकी आज्ञा चाहिए, परमिशन चाहिए आगे बढ़ने के लिए। प्रोसीड मीन्स आगे बढ़ने के लिए मुझे आपकी परमिशन चाहिए, आपकी आज्ञा चाहिए। अकबर इंट्रीग्ड, कॉमा है बीच में, तो यहाँ रुक रुक के पढ़ना है कि अकबर इंट्रीग मतलब उत्सुकता जगी उनमें, ये वर्ब है, उत्सुकता जगी, गेव his consent, तो उन्होंने अपनी सहमति दे दी। सहमति मीन्स कॉन्सेंट और गिव का सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब है गेव, दी उन्होंने अपनी सहमति। Birbal then had copies of the thief's riddles distributed throughout the kingdom. तो बीरबल ने तब क्या किया, कॉपीज बनवा ली, क्योंकि उसमें पेपर छोड़ता था वो एक नोट बना के, उस नोट की काफी सारी कॉपी, उसकी बहुत सारी कॉपीज बना ली चोर की जो पहेलियाँ थी उसकी, और फिर उनको बांटना शुरू किया पूरे किंगडम में, राज्य में, थ्रू आउट पूरे राज्य में उसको डिस्ट्रीब्यूट करना शुरू किया, बांटना शुरू किया। Offering a generous reward to anyone who could solve them. और ऑफर किया उन्होंने, एक शर्त रखी कि जेनरस रिवॉर्ड, इनाम, इनाम कैसा, जेनरस, उदार हृदय से, मतलब कि बहुत ज्यादा पैसा मिलेगा, पैसे की फॉर्म में रिवॉर्ड दिया जाएगा, इनाम दिया जाएगा, और ज्यादा इनाम टू एनीवन, किसी को भी, हु कुड सॉल्व देम, जो कि सॉल्व कर पाएगा उन रिडल्स को। देम मतलब रिडल्स या पहेलियों को जो सॉल्व कर पाएगा उसको बहुत बड़ा इनाम मिलेगा। तो ये उन्होंने खबर भी फैला दी और जो रिडल्स की कॉपीज निकाली हुई थी उसको भी पूरे किंगडम में, पूरे राज्य में बांटना शुरू कर दिया। The plan worked, अब उस प्लान ने काम करना शुरू किया। अ फ्यू डेज लेटर, कुछ दिनों के बाद, a local school teacher came forward. एक लोकल मतलब स्थानीय जो स्कूल टीचर था, स्कूल में पढ़ाने वाले शिक्षक, वो आगे आए। केम फॉरवर्ड का मतलब है आगे आए। Claiming to have solve the riddles, claim कर रहे थे वो और वो बता रहे थे कि उन्होंने सॉल्व कर ली है वो वाली सारी पहेलियां। तो उनको पता लग गया है क्या पहेलियों में लिखा गया है, उन्होंने सॉल्व कर ली है पहेलियां। Birbal brought the school teacher before the emperor. अब बीरबल लाया, तो ब्रिंग का सेकेंड फॉर्म ऑफ वर्ब है ये ब्रॉट। बीरबल लाया उस स्कूल टीचर को एम्परर के आगे, तो बिफोर यहाँ पे एम्परर के आगे लाया। And the man explain the meanings of the riddles. और जो वो स्कूल टीचर थे द मैन, उन्होंने विस्तार से बताना शुरू किया, एक्सप्लेन करना शुरू कर दिया कि उन पहेलियों का मीनिंग क्या है, उनका मतलब क्या है। They all pointed to a particular location. अब वो सब की सब जो पहेलियां थी वो पॉइंटेड टू, दैट मीन्स किसी चीज की ओर इशारा करना, तो वो सब की सब पॉइंट कर रही थी टू अ पर्टिकुलर लोकेशन, एक पर्टिकुलर जगह की तरफ। लोकेशन मतलब कोई भी जगह लोकेटेड होगी कहीं पर, उसकी तरफ सारी की सारी जो रिडल्स थी वो इशारा कर रही थी। Birbal, Akbar and the school teacher went to that location. फिर क्या हुआ, स्कूल टीचर, बीरबल और अकबर तीनों के तीनों वेंट गए टू दैट लोकेशन, उस जगह वो चले गए, which was a secluded forest, जो कि क्या था, एक जंगल में जगह थी, लेकिन वो क्या थी, सेक्लूडेड। सेक्लूडेड मीन्स एकांत, शांत या शहर से बहुत दूर, अकेले में, वीराने में। तो वो सेक्लूडेड फॉरेस्ट में एक जगह थी। In the middle of the forest they found a hidden cave. अब फॉरेस्ट मीन्स जंगल और मिडल मतलब बीच में, तो उस फॉरेस्ट या जंगल के बीचों बीच उनको क्या मिला, दे फाउंड, उनको मिली अ हिडन केव, एक छिपी हुई गुफा। तो केव मीन्स गुफा, और कैसी गुफा थी वो, हिडन, छिपी हुई। गुफा है नाउन, हिडन है एडजेक्टिव। तो उनको एक छिपी हुई गुफा मिली जो कि अभी तक किसी को पता नहीं था जिसके बारे में। Inside the cave they discovered a treasure trove of stolen riches. तो उनको क्या मिला, डिस्कवर, उनको क्या मिला वहां पे गुफा के अंदर, a treasure trove. Treasure trove का मतलब होता है गुप्त खजाना। Of stolen riches, riches mean दौलत और स्टोलन है चुराई गई, तो चुराई गई दौलत का गुप्त खजाना उन्हें वहां पे जो गुफा थी उसमें मिला। The clever thief was captured. Capture means पकड़ लेना, और क्लेवर थीफ चतुर जो चोर था उसको पकड़ लिया गया। And brought before the emperor, और बादशाह बादशाह के आगे उसे पेश किया गया। ब्रॉट बिफोर, बादशाह के आगे उसको पेश किया गया। Akbar asked him, how did you manage to steal from the wealthiest without getting caught, question mark. तो पूछ रहे हैं वो, इंटेरोगेटिव सेंटेंस है, अकबर ने पूछा उसे, चोर को, हाउ डिड यू मैनेज, तुमने किस तरीके से ये सब प्रबंध किया चुराने का, और वो भी सबसे अमीर लोगों से बिना पकड़े हुए।
तो अकबर ने क्या पूछा कि आप how did you आप बिना पकड़े गए विदाउट गेटिंग कॉट बिना पकड़े गए सबसे अमीर लोगों के घर से चोरी करने में स्टील चोरी करने में कैसे कामयाब रहे? तो ये बताइए क्वेश्चन मार्क है। अब देखिए यहाँ पे जो डिड होता है डिड के साथ फ़र्स्ट फॉर्म ऑफ़ वर्ब आती है तो यहाँ पे मैनेज आएगा। डिड के साथ first form of verb the thief smiled and said अब जो चोर है थोड़ा सा मुस्कुराया और फिर बोला your majesty Maharaj I knew that no one would ever be able to solve my riddles I knew know का पास्ट टेंस है ये। न्यू मीन्स मुझे पता था that no one would ever be able to solve my riddles कि कभी भी कोई भी मेरी जो रिडल्स है, पहेलियाँ हैं, उसको सॉल्व नहीं कर पाएगा। Would never be able to कभी भी सॉल्व नहीं कर पाएगा, ये मुझे पहले से पता था। They were my way of taunting the world तो ये माई वे मीन्स मेरा तरीका था टॉन्टिंग द वर्ल्ड पूरी दुनिया को ताना मारने का या फिर धमकी देने का। तो यहाँ पे है टॉन्टिंग मतलब पूरे वर्ल्ड को ये दिखाना कि मैं हूँ सबसे बड़ा थीफ तो मेरा तरीका था ये अपना ताना मारने का पूरी दुनिया को। I thought I was invincible invincible that means जिसे हराया ना जा सके, ये एक एडजेक्टिव है। तो वो चोर बोलता है कि मैंने सोचा कि मैं तो इनविंसिबल हूँ, मुझे कोई भी हरा नहीं सकता कभी भी। But I never imagine that your wise minister Birbal would be clever enough to use my riddles against me पर मैंने कभी भी नहीं सोचा था I never imagine मैंने नहीं सोचा था that your wise minister Birbal की आपका जो ये बुद्धिमान मंत्री है Birbal would be clever enough कि वो इतना चलाक होगा to use my riddles against me कि मेरी ही जो पहेलियाँ बनाई गई है वो मेरे ही विपरीत उसको यूज़ कर लेगा और पता लग जाएगा उनको कि क्या लिखा है इसमें, कहाँ छुपी हुई है वो दौलत। तो ये उन्होंने बोला impressed with Birbal's intelligence impress means प्रभावित होकर विद बीरबल्स इंटेलिजेंस बीरबल की बुद्धिमानी से प्रभावित होकर Akbar pardon the thief Akbar ने वो चोर जो था उसको पार्डन कर दिया। पार्डन मीन्स माफ़ कर देना। एंड बट वार्न हिम लेकिन वार्न किया उसको वार्निंग दी, चेतावनी दी नेवर टू स्टील अगेन कि वो कभी भी चोरी फिर से नहीं करेगा। स्टील अगेन चोरी फिर से नहीं करेगा। The thief realising that he had met his match अब थीफ को ये रियलाइज़ हो गया, ये समझ में आ गया कि दैट की he had met his match इसका मतलब इस फ्रेज का मतलब होता है उसे अपनी टक्कर का आदमी मिल गया था। He had met his match that I have met my match मतलब मुझे अपना साथी मिल गया, अपनी टक्कर का आदमी मिल गया। तो यहाँ है he had met his match उसको अपनी टक्कर का आदमी मिल गया था इन बीरबल बीरबल में।
जब पूरी दुनिया को चैलेंज कर दिया तो सिर्फ बीरबल में उनको अपनी टक्कर का आदमी मिल गया। तो थीफ ने जब ये समझ लिया, agree to lead an honest life, और बादशाह अकबर ने भी उनको माफ कर दिया है, तो थीफ भी सहमत हो गया, अग्री सहमत हो गया, टू लीड बिताना या जीना, एन ऑनेस्ट लाइफ ईमानदार, ऑनेस्ट ईमानदार, लाइफ जिंदगी, ईमानदारी भरी जिंदगी जीने के लिए वो भी तैयार हो गया, सहमत हो गया। यहाँ पे देखिए एन आर्टिकल क्यों लगा है, यहाँ पे तो ए ई आई ओ यू नहीं आया है, वॉवल तो नहीं आया है, लेकिन वॉवल साउंड आया है, ओ, एच साइलेंट होता है, तो अगर वॉवल साउंड भी होता है तो भी आर्टिकल एन लगता है, इसलिए यहाँ पे एन लगाया है। तो जो वो चोर था तो वो सहमत हो गया ईमानदारी भरी लाइफ जीने के लिए, ईमानदारी भरी जिंदगी जीने के लिए। तो फ्रेंड्स आपने देख लिया कि बीरबल इतने बुद्धिमान है, हर पहेली का उनके पास हल होता है। तो ये स्टोरी आपको पसंद आई होगी, साथ ही में इतनी सारी चीजें आपने, अ, इसी स्टोरी के माध्यम से सीखी है। ये वाला जो पीडीएफ है इसको मैं English With Asha Mam, ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इस नाम से है, आप उसको चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें मैं पोस्ट कर दूंगी, वहां से आप हेल्प ले सकते हैं और रिवाइज कर सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आए तो फ्रेंड्स लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और चैनल पे नए हैं तो please subscribe to my channel. अगले वीडियो में मिलते हैं। Thank you everybody for watching.